हेलो एवरिवान गुड मॉर्निंग कैसे हो आप साथ तो टाइम दस बज कर दस मिनट और ये बरतन मैंने साबुन लगा दिये इन सब को रगड दिये हैं और अभी में इनको धोने वाड़ी थी तो ध्यान आया कि चलो थोड़ी सी वीडियो बना लिपते हैं और ये डबा हुआ है धीका खाली कल परसों दे दिया है दो किलोगी और हमारे ये पेड बच गए हैं और इस पर एक ये बैंगनल लगा हुआ है देखिए दो पेड भराब हो गए हैं बाकी बचे हुए हैं तो कलियों क अच्छे से साफ भी कर दिया ये देखिए दिन ताड़ी से और पेड़ी से कटाई हो चुके हैं अभी रखोंगी दूद पाड़ी मैंने गरम लिया है बरतन साफ करने के लिए तो अभी आ गई हुए बाहर तो ये देखिए भार का थोड़ा सा बचा हुए ये और ये तसला रखा हुए यहां अभी गेरूंगी भैस के ठाण में थोड़ा सा रेत ग्रेवार में एक हिला और एक एल और बाट जयेंगी क्योंकि कुड़े भी नहीं डाला है तो चलिए करते हैं बरतन साफ बने रही है मेरे साथ तो अभी मैं करूंगी बरतन साफ मैंने पहले बता दिया था शाबुन मैंने इनको लगा दिये सबको तो अभी इनको फटा-फट से दो देती हूं और ये एक स्टील का डबा है ये दो दिन पहले ही खाली हो गया था थोड़ आसा की बचा था इसमें आज उसको मैंन भी 800 रुपए किलो है आप सब के यहां क्या रेट हैंगी के प्लीज कमेंट करके बताना तो आज ये डोरी ठीकी थी तो चाय के बरतन भी कप गिलासी कई हो गए है तो चलिए फटा-फट से कर देते हैं बरतनों की सफाई कर देखरा आई तो देखिए बरतन मेरे लगबग सारे दूल चुके हैं तो अभी एक आया है अद्धा किलो दूद लेख के जाता है तो उसको दूद देने के लिए मैं चली गई थी तो वीडियो को मैंने बंद नहीं किया सुचा कोई बात नहीं आप लोगों से दो मिनिट बात कर लेंगे तो अभी मैं उसको दूद देने के बाद थोड़ा सा गरम पानी और लेके आ गई हूँ क्योंकि पानी थोड़ा कम था तो दूद के बरतनों को तो और बे अच्छे से साफ करना पड़ता है वैसे बरतन तो द देखिए मैं आ गई हूँ पिछे की साइड और एक मिनट यह फरोटी में दो खैंच के लिए पत्वारा तो आज इसको करेंगे कम्प्लीट और यह इंटे पड़ी हुई है उनको अच्छे से से सैट करेंगे वो गड़ दूगड़ी ऐसी ही बड़ी है और यह साइड वो चारों ने यह पत्वारा बनाये हुए है यह देखिए और हम भी आज कम्प्लीट कर देंगे यह देखिए यह सिस्टम कटवाई थी वो मैंने यह लगा दी थी अभी सूप गई है तो जाड़ जाड़के अंदर लगा दूगी और इधर हमारी है पास नहीं यह देखिए तो चलिए लग जाते हैं अपने काम पर मिलते हैं थोड़ी देर में यह देखिए हैं मों योगी दोनों स्कूल से आ चुके हैं और उनके लिए बना दिया मैंने रोटी और उनने बनवाय बुंदी का रायता तो यह देखिए और इसमें योगी ने एक प्याज भी काट लिया है तो यह रोटी खाने के बाद जाएंगे टूशन पर वैसो को बार निकाल दिया था लगवग धाई बजे तो अभी है मुले क्या रहा है डाल रख्य हुई थी और यह है वालमी की जैनती तो देखिए महरिशिद अनंद जी बैठे हुए है और पीछे और भी लंबी जाकी है यह कड़स यातरा भी निकड़ी है इस बार और तीन तीन डिजे थे तो वह गाना तो हम इसमें नहीं कर सकते हैं क्योंकि कोपी राइट आ सकता है और यह देखिए लेडीज कड़स यात्रा लेकर जा रही है तो बोल रही थी इनकी वीडियो बना दे तो मैं कह रही थी कि सब की बना दी आपकी तो यह देखिए यह जो आप काड़ी देख रहे हैं यह पता ने इसमें क्या दिक्कत हो गई है तो इसलिए लेडीज आगे निकला यह साइड से तो बैसे थोड़ी देर बाद चल रही थी और माजी भी यही खड़ी थी तो सभी राम राम करके निकल रही थी और ये देखी सारी खटी हो गई है ये देखी तो हमारे यहां बड़े दूम धाम से वाल में की जैनती मनाई जाती है किन किन के यहां मनाई जाती है प्लीज कमेंट करके बताना पुर्माजी खड़ी है यहीं पर क्योंकि सभी जाके देखने के लिए देखी कितने बीड़ो रही है और यह देखी यह गाड़ी आगए आगए और मैंने अब गेट बंद कर दिया था क्योंकि बकरी आ रही थी तो उसमें कह दिया था कि गेट बंद कर दो कोई आपके अंडर यदिए और ये रादा किर्शन की जाकी देखिए म्यूजिक मैं इसमें नहीं डाल सकती थी मजबूरी है वरना बहुत ही अच्छा म्यूजिक बज रहा था और बहुत ज्यादा धूम अचीवी थी क्योंकि आप लोग अंदज्जा लगा सकते हो कि तीन तीन डीजे बजें तो कितना श तुननक न्यारी हो जाती है तो आप देख सकते हैं बीड ये सभी वालमिको की है और ये देखिए इनको आप जानते होंगे बजनों में हमारे साथ रहती है ये है जी जी कमला तो आ रही थी है हमारे पास ही परसाद ले लिया है सभी ने और ये देखिए दूसरी जाकी आ चुकी है हमारे सामने ये है पारवती और ये है शंकर जी भगवान और ये डमरू रखा हुआ है इनका तो आप लोगों को कैसा लगा इनका डान्स और ये पूरा प्रोग्राम जितना भी गर के आगे से जा रहा था जिस तरह से भी मैंने इनको रिकोर्ड कर लिया है और आप लोगों के साथ शेयर किया है तो देखिए थोड़ा सा म्यूजिक मैं आगे डाल रही हूं तो लेजिए और आनंद लीजिए जाकी का और जाकी देखने के बाद मैं आ चुकी हो अंदर और लग गई हो बने काम में क्योंकि आज काम मेरा फिर से लेट हो गया था आप लोग बोलोगी कि रोज लेट लेट बोलती रहती है तो मैं गोबर थेपने के लिए जो पथवारा ब लग जाएंगे और फिर आने के बाद मैंने बैस को चारा डाला और दूद में काड़ा उसके बाद आ गई थी जाकी तो जाकी देखने के बाद फिर वो बैठ गए थोड़ी देर चाय पी तो बैठना का मतलब यह है कि लग बगाद 10 गंट खराब हो जाता है एक बर बैठने अंदर तो बस एक-एक है और एक या दो बाहर कर दियें इन्होंने तो इनको डाल दूँगी और अभी आ गई हूं मैं थोड़ा सचारा काटने के लिए क्योंकि जो कासनी है वो के लिए कासनी कटती नहीं है तो थोड़ी से दूब है यह काट लूँगी और योगिता दिख मैं इसके लिए थोड़ा सचारा थोड़ी सी कासनी और काटनी है क्योंकि अब फटा-फट कर रहे हूं यह देखिए टाइम पूरे आठ बच गए है इनकपडों की तया करने बिस तरह मुने बाहर रख दिया है और यह मुझी थाड़े लेक्टी मैं बाहर देखिए रोटी और गी सकर खाएगा अज हमारा भाई तो चलिए इसको दे देती हूं ले भाई है लो नहीं बोलो है लो चलिए योगी की रोटी ओर लेक्टी हूं